नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल इंजिनिरिंग हैक्स पे हम लोग फिर से आज रहे आटोकेट की ट्यूटिरल स्रीज की नेक्स्ट वीडियो में आज किस वीडियो में हम बात करेंगे मैट्रिक प्लैन की लास्ट वीडियो में आप लोगों ने जो प्लैन बनाया था उसकी जो डैमेंशन की यूनिट थी वो फिट और इंचिस में थी आज की जो प्लैन है उसके अंदर जो हमारी यूनिट होगी वो सेंटिमिटर में होगी साथी साथ पिछले वाले प्लैन में अगर आप लोगों याद होगा तो आपको outer to outer dimension दीवी थी जिसकी लेन थी 25 पिट और 40 पिट बट आज वाले प्लैन में हमारे पास जो dimension गिवन है वो outer to outer नहीं है वो room to room dimension है तो इस प्लैन को किस तरीके से बनाया जाता है इससे आपके दो डूट के लिए रहो जाएंगे कि अगर मेरे पास outer to outer dimension नहीं है तो plan को किस तरीके से बनाना है दूसरा अगर मेरे पास 3 inches की unit ना होकर करके मिलिमेटर में unit है या centimeter में unit है या meter में unit है तो उस plan को अमें किस तरीके से बनाना है तो चलिए start करते हैं हमारी screen पर एक plan खुला हुआ है सबसे पहले काम क्या होता है किसी भी plan तो आज के पर लिया जाए तो इस plan को पाड़ने के लिए आंके ऊब पोड़ना के लिए इसके अंदर सबसे पहले आपने note पड़ना है note के अंदर लिखा हुआ है all dimension in centimeter मतलब के तरही है को सबू है सभी सेंटीमेटर में और दूसरा कहtr दिया हुआ है में वहbarsु है में वृल का साइजा यू द्क हैятно बार टे संर्य बॉल का धब ट्यम्हस है संटीमेटर या हुआइज आs अदर नर्स चारिकर से यहां पर रिष्टे टे वर्थाय COVID-19 W, W1 और V इनके क्या क्या मतलब है डोर, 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 ओपनिंग, विंडोर, विंडोर, वेंटिलेटर इनका साइज भी आपको दिया हुआ है 120 इंटो में 200 यह सबी साइज भी आपके सेंटीमिटर में है इस टेवल के बारे में हम बात में बात करेंगे क्योंकि स्टेवल का जियान से देख लेना कि इसमें किसी रूम की डायमेंशन मिश तो नहीं है यहां पर हर रूम की डायमेंशन आपके सामने दी हुई है सभी डायमेंशन की युनिट है वो सेंटीमिटर में है सेंटीमिटर में ही आपको इस प्लैन को बनाना है तो किस तरीके से प्लैन को बनाना या इन सबसे पहले आपको प्रेस करना है यू एन उंटर यू एन अंटर प्रेस करता ही आप लोगों के सामने ड्रोइंग यूनिट का डायलक बॉक्स ओपन हो जाएगा इस बॉक्स के अंदर सबसे पहले चीज़ी वियर लेंद टाइप को आज आप रखोगे डैसिमल के मतलब जैसे आपके पास value 5.003 यानि कि डोट के बाद आपके तीन decimal तक की value है तो उसके लिए आप select करोगे 0.000 अगर आपके पास दो decimal तक value है तो 0.00 अगर एक decimal तक है तो 0.0 हमारे इस plan में कोई भी dimension decimal में नहीं दीवी तो इसके लिए मैंने precision रख लिए 0.0 और यहां पर खाफ जियान रखना है कि unit to scale inserted content के अंदर यहां पर आपको select कर लेना है cm तो चले देखते है cm हमें मिल चुआ है यहरा cm इसको आपको सिलेक्ट कर देना है ताइप में DECIMAL लखना है, प्रिसेजन आपको सिलेक्ट कर लिया और विए यूनिट तु सकेल इंसर्ट कंटेन्ट भी आपने लिए cm इसको आपने कर दिया OK यूनिट चेंज करने के बाद नेक्स्ट है हमारा होता है Dimension Style को Change करना Dimension Style को Change करने के लिए आपने प्रेस किया D-Enter D-Enter प्रेस करते हैं आपके सामने Dimension Style Manager का एक Dialect Box Open हो जाएगा इस Box के अंदर आपको जाना है Modify Modify पे क्लिक करने के पाद आपको जाना है Primary Units पे Primary Units पे आपको Unit Format Change कर देना Decimal Already है उसके बाद Precision जीतना आपने यूनिट के अंदर लिया था उतना ही यहाँ पर अब जब आप Dimension Style में आई चुके हो तो यहाँ पर अपने Symbol and Arrow और Text का Size भी Increase कर लो ताकि आपको बार-बार यहाँ पर ना आना पड़े क्योंकि By Default जो आपके Dimension के Text का Size होता है और जो Dimension के Arrow का Size होता है वो छोटा होता है उसको आपको अपने Drawing के हिसाब से Set करना होता है तो Symbol and Arrow में गया Arrow का Size मैंने ले लिया 20 cm और Text का Size मैंने ले लिया यह भी ले लिया 20 cm क्योंकि आपकी Overall Drawing cm में तो सारी की सारी उनिट आपकी सेंटीमिटर के अंदर ही काम करेगी यह 20 cm का Size क्यों लिया है Last Plan में मैंने आपको बताया था कि आपकी बोल अगर विजीबल है पूरा Plan दिखने के बाद भी अब इस बोल का Size कितना है 23 cm तो मैंने एप्रोक साइज टेक्स करें लिया 20 cm और एरो का Size लिया 20 cm लास्ट काइम आपके मोल की जो width थी वो 9 इंच थी तो मैंने जो टेक्स का और एरो का Size लिया था वो 9 इंच लिया था कहीं बार Plan काफी बड़ा होता है तो वहाँ पे आपको अपने Size को थोड़ा सा और ज्यादा बढ़ा करके लेना होता है तो यह Size आपको Set करने के बाद इसको OK कर देना है OK करने के बाद Set Current पे क्लिक कर देना है Set Current पे क्लिक कर देने के बाद Close कर देना है तो सबसे पहले आपने प्लैन को ध्यान से पढ़ा, एक एक चीज उसको ध्यान से देखी, उसके बाद AutoCAD ओपन करने के बाद सबसे पहला इस टेप है अपनी यूनिट को चेंज करना, यूनिट को चेंज करने के बाद नेक्स टेप आता है आपका Dimension स्टाइल को बदलना, अगर आप लोग ओटोकेड की ट्यूटरियल स्रीज देख रहे हो और अगर सेल्फ प्रेक्टिस आप लोग नहीं करोगे तो आपको देखने से सिर्फ आधा नहीं होगा, एक्जामपल अगर मेरे सामने कोई साइकल चला रहा है तो साइकल चलाते देखने से मुझे साइकल मुझे साइकल का हैंडल पकटके उसी गद्दी पर बैटके उसके पैंडल को गुमाना पड़ेगा, जब तक मैं चार-पांच बार गिरूँगा नहीं तब तक मुझे साइकल चलानी नहीं आएगी, ऐसा ही हर किसी इंसान के साथ होता है, अगर वो नहीं चीज सीखना चाता आप लोगों को AutoCAD सीखना जरूरी है, यह तो मैंने आपको पहले बता दिया है, क्योंकि बिना AutoCAD के Certificate के, बिना AutoCAD की Knowledge के, आप लोगों को कहीं पर भी जूब नहीं मिलेगी, सबसे पहला कोश्चन आपसे इंटर्वे पूशेगा कि AutoCAD आता है कि नहीं आता है, तो आज क्लीट सिखाएंगे, इसकी भी को यरेंटी नहीं है, हम लोग आप लोगों को बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट बिल्कुल डीपली जा करके सिखा रहे हैं, ताकि आप लोग उस प्रोड के चक्तर में ना फसो, क्योंकि आज के टाइम में हर जगा इतना प्रोड है कि आ आप लोगों कहा जाता है कि आप लोग आपको जोब एसिस्टेंस देंगे, और जब आप एक बाद फी पे कर देते हो, उसके बाद आप अपने घर वो अपने घर कोई जोब एसिस्टेंस नहीं है, कुछ नहीं है, तो एट लिस्ट आप लोग यहां से देख करके, आप लोग उस एक्जाम को कौलिफाइ कर जाते हो, तो आप लोगों को फ्री ओफ कोष्ट एक शर्टिफिकेट दिया जाएगा, तो आप लोग अगर आप लोग के पास लिया जाते हो, तो इस टूटरियल सीज़ को ध्यान से देखो, इसी सीज़ के बेस लास्ट में है, पोस्ट होगा उसका कोई भी चार्ज आप लोगों को पे नहीं करना तो है न अच्छी बात मतलब आपको और फ्री में मिलेगा तो आप लोगों के रिक्वेस्ट है कि आप लोग इसको ध्यान से देखें उस एक्जाम का सिर्फ एक या दो अटेम्ट होगा अगर आप लोगों तो चलिए प्लैन को बनाना स्टार्ट करते हैं प्लैन को बनाने के लिए आपने यूनिट भी चेंज कर लिए उसका डामेंशन स्टाइल भी बदल लिया अब एक बार प्लैन की तरफ जाते हैं कि इस प्लैन के अंदर आपको आउटर तू आउटर साइज यानिके इसकी ले तो सबसे पहले आपको यही बनाना है आपने रेक्टेंगल को बनने के बाद अगर यह सिंबल आपको परेशान करें तो इसको सेलेक्ट करो तो मिडिल बटन से कीज़ करके दूर रख दो तो आपको परेशान नहीं करें आप चाद उसको अठा भी सकते हो लेकिन इसकी जरूरत में पढ़ते रहती है हमें पता सलता रहता है एक डारेक्शन कौनसी है वाई कौनसी है तो इसको अठाने की जरूरत नहीं है अब 314 to 360 का आपका रूम बन चुगा है इस रूम को बनने के बाद आपने क्या किया इनर-to-inner-to-inner बना लिया है अब इस इनर-to-inner साइज के बाद इसके चारो तरफ वह लहाए इधर भी वहोल है इधर भी वहोल है नीचे भी वह लहाई और इस वोल को थिकन्स अगर आप compare करो इस वोल से तो इसकी थिकनेश ज्यादा है यह निकि आपके पास दो साइज दे हुए है थिकनेश के एक आपको दिया हुआ मेन वोल का 23 cm और एक आपको दिया हुआ एक offset ले लेना है 23 cm का इस रूम का outer side अगर आप inner side लोगे तो आपके रूम का size कम हो जाएगा आपको रूम का size कम नहीं करना है इसका offset आपको ले लेना है बाहर की तरफ अब आपका एक रूम कंप्लीट हो गया है अब इसी रूम को reference ले करके आपको अपनी planning x direction में complete करनी है और काके अभी बाद वाली वैल्यों के होगा यानि यह x-axis की वैल्यों और यह y-axis की वैल्यों है तो पहले हम लोगों ने decide कर लिया कि इस plan को हम x की डार्यक्शन में complete करेंगे एकी हम इस की डार्यक्षन में complete करने के लिए हमें काम क्या है next room को बनाना इस room का size 160 में 250 यानि कि यहां से यहां तक का size 160 cm है और यहां से यहां तक का size 250 है मुझे इस plan को x में लेके जाना है तो मुझे जरूरत है सिर्फ 160 की तो इस 160 को बनाने के लिए आप आपको इस single line का offset लेना पड़ेगा आगे की तरफ लेकिन जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो कि मैं अगर एक लाइं को select करता हूं तो पूरा rectangle select हो जा रहा है तो इसको हटाने के लिए इसको तोडने के लिए आपको गळना पड़ेगा इसको Explode करना पड़ेगा और Explode करने के लिए जो shortcut किया है वो है X Enter X Enter आपने लिया दोनो rectangle select कर लिये और Enter कर दिया अब आपके ये दोनो लाइने अलग-Alग हो गई और जो की पूरे rectangle से अलग हो करके टूट चुकिए है अब आपको Offset लेना है 160 का offset इस line का offset आगे की तरफ ये बन गया आपका ये वाला room अब इस room के बाद क्या है आपकी 10 cm की wall है अगर आप लोग बोल भोल गए तो आपकी planning गलत हो जाएगी तो आप लोगों ने क्या किया अब इसका offset लिया 10 cm का offset इस line का offset आगे की तरफ क्योंकि हमारे जो room का size अगर अंदर की तरफ लोगे तो वो size अमारा 160 से कम हो जाएगा और रह जाएगा 150 अब इसी तरीके से आगे का room बनाते हैं आगे का साइज है 290 हमें इसी लेंस की जरूरत है तो आपने offset लिया O enter 290 enter आगे वाली line का offset बड़े ध्यान से काम करना है आगे की जरूरत मैं आपको पहली बताया था जितना भी काम करो उसको हाथ के हाथ चेक करके चलो यह वाला room आपका 340 का होना चीए उसके बाद यह वाला room आपका 23 cm उसके बाद यह वाला room आपका 160 उसके बाद यह वाली साइज दिया हुआ है वोल का दिया है जिसका साइज है 23 cm तो आपने एक offset लिया 23 cm का offset इस line का offset आगे की तरफ और लास्ट आपका उसेट बचता है 23 cm का यानि कि यहां से यहां तक आपकी planning एक्स में complete हो चुकी है अब आपको शिर्फ क्या करना है इस line को इस line से connect करना है तो connect करने के लिए fillet command बैस्ट है fillet command अगर आप एक बार यूज़ करते हो तो वो automatically discontinuous हो जाती है पोटोगेड के अंदर कुछ command ऐसी है जो repeat पे automatically चलती रहती है जब तक आप escape का बटन प्रेस नहीं करोगे तब तक वो command एक्टिवेट रहेगी बट कुछ कमांड क्या होता है एक बार आप नहीं यूज़ गया और वो deactivate हो जाती है खुद बखुद पेड़ी कमांड हमारी एक्टिवेट कमांड है कैसी कमांड है लेकिन अगर आप फिलिट कमांड को बीना escape के बार बार यूज एक्टिवेट करने के बाद इस मुल्टिपल का option को फिलिप कर देना उसके बाद इस लाइन को इस लाइन से अ जब तक आप खुद एसके को बट है इसी तरीके से आपने एक्स्तों लाा प्रिक है इसकी था बांगी सरी साइज फिट गजी है लेकिन आपका जो सेकिंड रूम मैं यह वाला इसका Opset उपर से नीचे की तरफ उसके बाद Opset लिया 10 cm का बोल बना रहे के लिए उपर से नीचे की तरफ ?Tr double entry से नीचे वे जी तना पॉरस है न बोर ट्रिम करदो ये भी ट्रिम ये बी ट्रिम और ये भी ट्रिम एक्स्ट लाइन राइन आपकी ट्रिम हो चुकिए हैं अब आपको इस plan को complete करना है वाई की direction में तो वाई की direction में complete करने के लिए एक बार फिर से plan को open करते हैं इस plan के अंदर आपको size दिया हुआ है 500 x 512 staircase को इस size को ध्यान नहीं देना है क्योंकि हमें overall size यहां से लेकर के यहां तक का दिया है 512 यहां से यहां तक 512 इदर भी यहां से लेकर यहां तक 512 उसके बाद आपका यहां से यहां तक 23 cm की आपकी वोल है तो यह planning आपको वाई करनी है यह की direction में जब भी आप लोग बढ़ोगे तो बाद वाले size वह देखोगे यह चीज कभी भी आपको कंफ्यूज नहीं करनी थी यह कि बाद का size आपका y direction का होता है और पहला size आपका x की direction का होता है अब हम इस plan को y की direction में ले करके चलेंगे तो हमें सिर्फ बाद वाले size को ही consider करना है पहले size को नहीं लेना है जो इस value में लिखा हुआ है तो इसको complete करने के लिए सबसे पहले आपने offset लिया o enter 512 का offset इस line का offset और नीचे की तरफ उसके बाद offset आपका 23 cm का इस line का offset नीचे की तरफ उसके बाद offset आपका 360 cm का इस line का offset नीचे की तरफ offset कमांड लेते टाइम आपको बार बार escape का बटन दबा करके offset की कमांड को repeat करना पड़ेगा क्यूंकि एक बार size दिल जाने के बाद वो उसी size का offset लेता है तो अगर आपको size change करके offset लेना है तो पहले आपको कमांड से बाहर आना पड़ेगा किसी तर प्लैन के अंदर आप लोग देख पाऊगे कि आपका जो प्लैन की यह वाली वोल है यह continuous वोल नीचे तक बट यह वाली वोल नहीं है यह जो size आपका थोड़ा सा कम हो करके इदर बन रहा है तो आप लोग क्या करोगे fillet कमांड लोगे और इधर की line को connect होगे अंदर वाली line इसको हाथ के हाथ आप लोग ट्रिम करोगे बाद में बात के लिए उसको नहीं छोड़ोगे इसके दो फाइद होंगे कि जब आप लोग इस बीच वाले portion को लेगे जाओगे तो आपके complete line का offset नहीं जाएगा सिर्फ इसी line का offset जाएगा यह आपका X में उपर वाला portion complete हो 300 का वेचेगा तो कैसे करना है सबसे पहले आपने offset लिया 500 का इस line का offset इदर की तरफ उसके बाद offset लिया 23 cm का यहां से इदर की तरफ उसके बाद offset लिया आपने 300 का यहां से इदर की तरफ और उसके बाद आपने offset लिया 3 cm का यहां से इदर की तरफ 500 उसके बाद 23 उसके आप लोग क्या करोगे फिलिट कमांड लोगे इस लाइन को जोटना है अंदर की तरफ यहां पे और बाहर वाले लाइन को बाहर वाली से आप लोग अगर फिलिट कमांड लगाते हैं इस तरफ आप फिलिट कर दोगे तो इधर की लाइन गायब हो जाएगी आपको जिस कर दोगे टी आर डवल एंडर पर यह आपका प्लेन कंप्लीट हो गया उपर वाला पोर्शन एक्स में कंप्लीट हो गया बीच वाला भी बहुत रहता है आपका लाश्ट वाला इसको बनाने के लिए आपको साइज दियो है 340 उसके बाद 23 उसके बाद 150 उसके बाद 10 तो यह स उसके बाद 10 cm का इस लाइन का उसेट आगे की तरफ अब जितना आपका बच गया वह बाद का लाश्ट का रूम बच गया जिसका साइज आपको दिया है 323 और जिसके नदर यह वाली वह नहीं है यह वाली लाइन नहीं है तो इसको आप क्या कर दोगे सिंपली डिलीट कर दोगे ऐसे ही जहां पर आपको एक्स्टर लाइन नजर आएगी इसको आप डिलीट कर दोगे तो आपका ओवरॉल जो प्लैन है प्लैन की जो आउटर बांडरी इनर बांडरी वह आपने कंप्लीट कर दी है अब आपके पास नेक्स्ट वर्क क्या होगा आपको यह विंडो के साइज के इसाफ से सेट करना है और उसको किस तरीके से प्लेस करना है मैं एक बार फिर भी यहां पर आपको करके दिखा दूँगा सबसे पहले हम बनाएंगे विंडो को तो विंडो का साइज यहां पर दिया हुआ है और विंडो का साइज आपको यहां पर दिया हुआ ह यानिकि X की value तो नजर आएगी लेकिन जो वो depth जितना जा रही है 120 टोप से वो आपको नजर नहीं आएगी तो आपको top view की planning में इन बाद वाले size को neglect कर देना है इस चीज को mind में अच्छी तरीके से बिठा लेना है आपको सिर्फ 120 का size लेना है और साथ ही साथ आपको अपने इस वोल की thickness को लेना है क्योंकि आपकी window की length 120 cm है और कितने cm की वोल में लगी हुई है यह 23 cm की वोल में लगी हुई है इस window को बनाने के लिए आप लोगों ने क्या किया है सबसे पहले एक rectangle लिया REC ENTER rectangle का size कीतना दिया हुआ है 120,9 ने 23 उसके बाद आप लोगों ने क्या किया एक center में लाइन लगा लिए window का symbol बनाने के लिए उसके बाद आपको क्या करना है सिंपल इसके ओकर text लिखना है तो टेक्स लिखने के लिए आप लोगों ने यहां टेक्स कमांड में गए यहां पर लिए सिंगल लाइन टेक्स या फिर इसकी shortcut की है DT ENTER DT ENTER पर क्लिक करने के बाद सबसे पहला कामें इसको justify करना कि मुझे टेक्स को लिखना है center में इसकी position को justification देने के लिए आपको DT ENTER प्रेस करने के बाद बीना point क्लिक किए justify पर क्लिक करना है और यहां पर दे देने है center alignment center alignment देने के बाद आपको center point पर क्लिक करना है उसके बाद आपकी command बार पुझे की specify height height को बताने के लिए आपने height यहां पर डाल दे 23 cm उसके बाद वो पुझे की specify rotation angle of text हमें rotate नहीं करना text को 0 degree उसके बाद यहां पर text लिखने का option आजाएगा यहां पर आपने लिखा w command से बार आने के लिए बाहर क्लिक किया और escape अगर वहीं के वहीं escape कर दोगे तो आपका आप लोगों को आपके रूम के center point नहीं मिलेगा तो जहां जहां भी आपको विंडो लगानी है वहां वहां आप लोग क्या करोगे अपने इस opening को open कर लोगे किस तरीवें को हो गया अब next work क्या है कि आपको इस window को एक से या दो से ज्यादा जगा पर प्लेस करना है और तो अगर कोई भी object दो या दो से ज़्यादा जगा पर यूज हो रहा हो अलग-अलग rotation पर यूज हो रहा हो अलग-अलग size में यूज हो रहा हो तो उस component को place करने का autogad में सबसे आसान तरीखा ग्या है कि आप उस लोग को block बना लो ब्लोग बनाना मैंने पहले प्लैन में बता दिया था एक बार फिर से बार आप बता देता हूं फोटोगैड में दो टाइप के ब्लोग होते हैं temporary ब्लोग और पर्मानेंट ब्लोग की बार ही तब आएगी जब आप लोग अपना title ब्लोग बनाने जाओगे तब आपको अप ड्रियल क्या उजए होना चाहिए और किसने इसको बनाया है किसने इसको चेक किया है कभी बना था प्रूव यह सारी सीजे आपको जर्नल जो construction की जो चीजी होती है वो उसके अंदर mention करनी होती है अब हम बात करेंगे अपने temporary ब्लोग की तो temporary ब्लोग होनाने के लिए आप ल से नीचे वाली लाइन के मिड़ पॉइंट पे किलिक कर दिया और इस पूरे उब्जेक्ट को सेलेक्ट करके एंटर का बटन प्रेस्ट किया तो यहां पे आपको अपने ब्लोग का छोटा सा प्रिव्यू में जड़ाएगा इसको आप कनवर्ट टू ब्लोग पे किलिक कर गे अब आपका यह जड़ोग में कनवर्ट हो चुका है आप चाहो तो इसको डिलीट कर सकते हो क्योंकि अब यह इस ओटोगेड की फाइल में टेंप्रेली सेव हो चुका है लेकिन वह सिर्फ इसी फाइल में यूज गया सकता है इसलिए हम इसको टेंप्रेरी ब्लोग बोलते ह कतो अगर हैं अगर आप नई ड्रोइंग open करके उसके अंदर इस बलोक को यूज करना चाहो तो उसको लिए आपको इस बलोक को रूमनेंट बलोक बनाना पड़ेगा अब थेम्परारी बलोक आपको इंसेर्ट करना तो इंसर्ट खरने के लिए आप आई ्टर प्रेस अगर यहां पर आपने value 2 डाल दी तो आपके original size कर double हो जाएगा x direction में ऐसे एकर y में भी आपने किया तो y में भी हो जाएगा z direction में काम नहीं होगा क्योंकि अभी हम सिर्फ 2D drafting की बात कर रहे हैं तो x और y में ही बढ़ सकता है इसको आप ok करोगे ok करने के बाद जहां भी आपको अपनी window इंसर्ट करनी है वहां पर आप क्लिक करोगे simply उसके बाद फिर से i enter ok और यहां पर यहां पर उसके बाद एक window यहां पर लगी हुए 90 की rotation पर तो इसको कैसे use करोगे i enter इसके angle की value डाल दी 90 degree ok और यहां पर आपने कर आपने की विंडो प्लेस हो रही है वहां वहां अपनी विंडो को simply प्लेस कर दोगे i enter एंगल की value डाल दी आपने 180 degree और यहां पर यहां पर जैसे कि हम लोग जानते हैं कि एंगल हमेशा एंटी क्लोग वाइज डारेक्शन में ही काम करता है तो आपने एंटी क्लोग क्रिश्च ने ने के पाद काम करेंगे अपने staircase का तो staircase बनाने के लिए आप लोगों को क्या करना है simply अपनी staircase को एक देख लेना है इस staircase की लेंटे 360 degree और जो width है वो है आपकी 200 तो इसको गणाने के लिए आप लोगोंने क्या किया सबसे पहले को ऑफसेट लिया 360 cm का offset इस line का fed in the background to do 2003 3D from 06 कि झार की स्कवार फोइडर की तरफ 1600 में aham से यहां तक साइज 200 और यहां से यहां तक साइज 360 फिलिट कमंड आप अपने ली और यहां से यहां किसको क्या कर दिया कनेक्ट करने के बाद आपको इसके सेंटर में एक लाइन लगा लेनी है यहां से यहां तक कि सेंटर में लाइन किसलिए दिया होगा है कि आपकी जो स्टेयर केस है वो तू स्टेप्स में बनी है पहले आप लोग यहां से गए उसके बाद रोटेट किया उ के बाद यहां से अब आपके इसके बीच के step बनाने हैं तो step बनाने के लिए आपको आपकी planning के बीच में जो step दिया है वो आपको count करने पड़ेंगे जर्नली आपको staircase के जो numbers होते हैं ट्रेड के और राइसर के यह खुछ से calculate करने होते हैं इनके कुछ formulas होते हैं अगर आप लोगों को नहीं पता तो आने वाले टाइम में हमारे इस चैनल पर आपको estimation and costing के tutorials भी available होंगे जिसमें आपको software के अंदर भी estimation and costing सिखाई जाएगी और साथ ही साथ आपको theoretical भी बताई जाएगी तो अगर आप लोग को number of step calculate करने नहीं आते तो आप लोग वहाँ पर easily सीख सकते हो अभी के लिए हम steps काउंट कर लेते हैं एक दो तीन चार पांच चेह साथ आठ नो दस हमारे 10 step दिए हो है total length 360 360 में 10 step है तो एक step की length इतनी हो जाएगी आपकी 36 cm हो जाएगी तो इसी तरीके से आपने offset लिया 36 cm का यहां से इधर एक को उठाया multiple पर click किया और इधर आपने बार-बार click करते गए तो यह बन गया आपका step अब यहां पर आपको circular part बनाना है circular part बनाने के दो तरीके है पहला तरीका किया है या तो आप circle बना लो यहां पर इस तरीके से और अंदर वाले part को trim कर दो या फिलिट कमांड का यूज कर सकते हो अगर आप perpendicular line की बात करोगे तो आपकी एक circular arc बन जाएगी इस तरीके से automatically जोनो लाइन के बीच में इसका अलग यूज है parallel line में क्या होगा circular arc बनेगी और perpendicular line में क्या होगा intersection point करा करके connect हो जाएगा उसके बाद इसका भी offset आपने लिए लिए 23 cm का offset इधर से बाहर की तरफ extra line है जो आप की है उसको आप कर दोगे trim यहां से trim यहां से trim इस तरीके से और यह line आप कर दोगे इस तरीके से चोटा नहीं यहां पर दिया वाँ इसको भी आप बना लोगे अब मैं आपको बताता हूँ डोर की cutting करना और एक डोर को नहीं दिया हुआ तो यह size की तना है आप लोगों ने नोर्मली जर्नली देखा होगा कि जब भी-गभी घरों में गेट लगा जाता है तो गेट अगर थोड़ा भारी होता है तो आपकी बोल्स के अंदर लिए यह gap है आपका 23 centimeter का तो इसको बनाएगी सबसे पहले अपने एक लाइन ली इदर इदर इसका उफट लिये तूंटी-3 cm का यहां से यहां उसके बाद आपने उप सेट लिया 100 cm का वो लिया आपने यहां से और यहां से और इदर टी-आर डबल एंटर से एक्स्ट्रा पोर्शन आप कर दोगे ट्रिम करने के लिए आप लोग तोल्स पैलेट में जाओक है daak par शेक्ट करना इस और ड्राब इसको अब इसको आप शेलेक्ट करोगे सबसे ऊपर और वाले एरोपे किलिक करके open कर लोगे 90 डिग्री पे 90 डिग्री पे open करने के बाद अब इस डॉर की orientation मुझे देनी है इस डारेक्शन में तो इस डारेक्शन में देने के लिए आपने इस डॉर को किया rotate आरो एंटर से और इसको हमने कर लिए 90 डिग्री में rotate कि कि ओरेंटेशन आ गई मुझे इस तरफ से fix दिखाना है और इस तरफ से opening दिखाने है उसके बाद आपको करना इसके ने नेके साइज को शैर्ट करने के लिए सीैल कमाण दोगे isci enter object को सेलेक्ट करोगे enter base pospace दोगे base po life देने के बाद मेस्ने से किरिक करना एप काहं कहुं क कहना है यॉवट कर दो कि मुझे इस point से site क्लिक करके इस point तक करना है पर करना है नीचे थी है 100 cm। कि पाद से प्रवाले प्ょंटन में काटिंग हो चुकी है किया मैं आप यहां देखोगे तो यह wire को दिए वात दी तो आप लोग इस साइज को चेक कर लो कि यह ओटोमेटिकली 100 है यह कैसे हुआ जब आपने शुरूम को 250 का साइज दिया तो नीचे का बचावा साइज ओटोमेटिकली 100 cm का रह गया अब एक डोर बचता है यहां पर डीटू डीटू का साइज दिया हुआ 80 इंटू में 210 आप दसके दसकी जो टोप रेल की हाइट हो की ग्राउंड लेवल से वो इकवल रहेगी कम यह जादा नहीं रहेगी क्योंकि दोर को लगाने से पहले वोल में आपके लिंटल बीम का यूज गया जाता है तो उस बीम को बनाने के लिए हमें अपनी टोप रेल को इकवल रखना प इस लाइन का उफसेट ऊपर की तरफ अब बाकी का जो पोर्शन बचा टीयार डावल एंटर से आपने उसको ट्रिम कर दिया यह बन गई आपकी कम्प्लीट प्लैनिंग प्लैनिंग बन जाने के बाद अब आपको इसका अगर सेक्शन ड्रो करना है तो आप सेक्शन नाइन को कट करके दिखा दिया था जिन लोगों को समझ में नहीं आया है वह लोग वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं उसके बाद यगर आपके कुछ डॉट्स हैं तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पोच सकते हो मैं आप लोगों को इमेल आइडी प्रोवाइड कर दूँगा आप चाहो तो अपनी क्वेरी को इमेल आइडी के तुरूवी सेंड कर सकते हो सभी वी क्वेरी को सोल्व किये जाएगा साथ इसाफ में आप लोगों बता दूँँ कि अभी कुछ टाइम बाद आप लोगों के साथ फेस टूफेस यह मतलब लाइव आज आकर के आपके क्व आज की वीडियो समझ आ गई होगी अच्छे से इसको प्रेक्टिस करना ताकि आगे काम भी आप लोग इसली समझते जाओ कोई भी डाउट होगा तो आप लोग इसली कूछ सकते हो इसी तरह की नई वीडियो के लिए आप चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल अगर बेल आइगन को फ्रेश कर दे थैंक यू